एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में रमन नाम का एक garib kisan रहता था। रमन के पास ज्यादा संपत्ति नहीं थी, लेकिन उसके पास एक छोटा सा खेत और एक पुरानी झोपड़ी थी, जिसमें वह अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ रहता था। वह हर दिन सुबह सुबह उठकर खेत में मेहनत करता और जो कुछ भी उपजता उसी से अपना परिवार पालता। रमन का एक पड़ोसी था, श्यामलाल, जो गांव का सबसे अमीर व्यक्ति था। श्यामलाल के पास बड़े-बड़े खेत, बहुत सारी गायें और एक आलीशान घर था, लेकिन इसके बावजूद श्यामलाल हमेशा चिंतित और दुखी रहता था। वह रमन की सादगी और खुशी को देखकर हैरान होता था और सोचता था, इतना गरीब होकर भी रमन हमेशा खुश कैसे रह सकता है। एक दिन श्यामलाल से रहा नहीं गया और वह रमन के पास गया। उसने रमन से पूछा।
रमन भाई, तुम तो बहुत गरीब हो। तुम्हारे पास न तो ज्यादा जमीन है न ही पैसे, फिर भी तुम हमेशा खुश कैसे रहते हो?
रमन मुस्कुराते हुए बोला, श्यामलाल जी, खुशी संपत्ति से नहीं आती, बल्कि संतोष से आती है। मेरे पास जो कुछ भी है उसी में संतुष्ट रहता हूं। मैं अपने परिवार के साथ समय बिताता हूं, ईमानदारी से काम करता हूं और भगवान का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इतना दिया। यही मेरी सच्ची खुशी का रहस्य है।
श्यामलाल को यह सुनकर बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने महसूस किया कि वह अपनी संपत्ति और धन के पीछे इतना भाग रहा था कि असली खुशी से दूर हो गया था। उसने सोचा, अगर रमन जैसे साधारण व्यक्ति इतनी खुशी से रह सकता है तो मैं क्यों नहीं? उस दिन से श्यामलाल ने अपनी सोच बदल दी। उसने अपनी संपत्ति के पीछे भागना छोड़ दिया और जो कुछ भी उसके पास था उसमें संतुष्ट रहने लगा। धीरे धीरे श्यामलाल की जिंदगी भी खुशहाल हो गई और वह समझ गया कि असली खुशी बाहर नहीं, बल्कि हमारे अंदर होती है।
इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि सच्ची खुशी संपत्ति में नहीं, बल्कि संतोष और अपने जीवन में जो है उसमें खुश रहने में है। जब हम संतुष्ट रहते हैं तो हमें जीवन में सच्ची खुशी मिलती है।